डियर फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel OfficialEnglishGuru पर। फ्रेंड्स, यही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आपको टीचर जॉब से रिलेटेड सारी अपडेट्स और इंग्लिश प्रेपरेशन हमेशा कराई जाती है। और फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। ये TGT English 2021 का सर्वे चल रहा है कि कट ऑफ क्या रहेगा, और इसके अलावा ऑफिशियल आंसर की जो आपकी जारी हो चुकी है उसमें इन सात प्रश्नों पर आपत्ति आपको करनी है और चार प्रश्नों के उत्तर बदले जाएंगे और लगभग तीन से चार प्रश्न आपके एफ होंगे, अर्थात डिलीट किए जाएंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन-कौन से प्रश्न हैं जिन पर आप आपत्ति कर सकते हैं और कौन से प्रश्न हैं जिन पर आपको आपत्ति नहीं करनी चाहिए। फ्रेंड्स, तो पहला क्वेश्चन आप देखेंगे, स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये लिखा हुआ है which of the following poem is not written by John Galsworthy. इनमें से कौन सी पोएम है जो जॉन गाल्सवर्दी के द्वारा नहीं लिखी गई है? तो आप अगर इसको गूगल पर भी सर्च करेंगे तो आपको ये बी वाली पोएम मिल जाएगी, जबकि ऑफिशियल आंसर की में इसमें डी ऑप्शन को माना गया है। तो इस पर आप चाहें तो आपत्ति कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे फ्रेंड्स, ये आपका जो क्लोज टेस्ट वाला एक पैराग्राफ आया था पैसेज, उससे क्वेश्चन है। अगर आप इस पर जाएंगे तो आप देखेंगे विच जो वर्ड यूज हुआ है वहाँ पर, तो विच किसके लिए यूज हुआ है? पर्सन्स के लिए तो नहीं हुआ था। वहाँ पर जो वर्ड आया था मैं आपको बताता हूँ, आपके पास होगा। तो वहाँ जो विच हुआ था वो आया था देयर परस्यूट के लिए, their pursuit of knowledge which makes, यहाँ पर मेक्स होना चाहिए था डी ऑप्शन, लेकिन बोर्ड ने पता नहीं इसको मेक कैसे मान लिया है, तो आप इस पर आपत्ति दे सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन 41 है, और इसमें इसी क्लोज टेस्ट का ये फ्रेंड्स, इसमें उसने मूवमेंट्स माना है, जबकि यहाँ हर हाल में इसका मूवमेंट्स ही होगा, तो आप इस पर आपत्ति दे सकते हैं। मूवमेंट्स इसका आंसर मूवमेंट सही होगा, देख लेना। और नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, इस पर आप आपत्ति हर हाल में आपको देनी चाहिए, क्योंकि इसका तो आंसर हर हाल में सबका सही होगा, आप सभी जानते हैं, ठीक है ना। हमने ये वर्क भी पढ़ा है गार्ल्स उनका चार्ल्स लैम्ब का, तो इसमें पूछा गया है क्वेश्चन में, क्या पूछा गया है, जो ग्रेजुअल रिकवरी फ्रॉम इलनेस, तो इसका कन्वेलिसेंस आपका सही ऑप्शन होता है, स्वास्थ्य लाभ पाना। और जब उसने प्यूट्रीफैक्शन माना है, इसका मतलब सड़न इत्यादि होता है, जबकि इससे कोई लेना देना नहीं है। तो इसमें तो 100% आप सभी को नंबर मिलेगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन को देखेंगे आप, 73 नंबर क्वेश्चन था, इस पे आपको चैलेंज करना चाहिए। Shakespeare's play Love's Labour's Lost is a good example of. तो सभी को पता है कि ये रोमांटिक कॉमेडी है, लेकिन बोर्ड ने इसको कॉमेडी ऑफ मैनर्स माना है, जबकि आपको पता है कि ये रेस्टोरेशन पीरियड में comedy of manners William Congreve, Etheridge जैसे राइटर्स द्वारा लिखी गई हैं, जबकि ये विलियम शेक्सपियर का लव्स लेबर्स लॉस्ट है वो रोमांटिक कॉमेडी है फ्रेंड्स। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा यदि इस पर आपत्ति आप करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 81, ए ड्रामेटिक मोनोलॉग। फ्रेंड्स इसका आंसर ज़्यादातर आप सभी देखो स्टडी किए हैं, सबको पता है, तो इसका आंसर ए भी होगा, a single speaker talking to himself, ये भी सही है। और इसकी डेफिनेशन अगर आप पढ़ेंगे तो ये भी सही है, an imaginary speaker talking to an imaginary audience. तो फ्रेंड्स इसमें दोनों ऑप्शन सही हैं, जबकि बोर्ड ने इसमें सी माना है, imaginary speaker talking to an imaginary audience, जबकि आप में से अधिकांश ने ए को भी किया होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ दो ऑप्शन बोर्ड कभी सही मानता नहीं है, इस क्वेश्चन को बोर्ड डिलीट कर देगा, यानी कि इसको एफ में डाल देगा, रिमूव कर देगा इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे 103, अ, इसमें दिया है some statements have been given here for tragedy. यहाँ ट्रेजेडी के लिए कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, फाइंड आउट करेक्ट स्टेटमेंट, और आपको सही स्टेटमेंट पता करना है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, अगर आप इन चारों ऑप्शन को पढ़ेंगे तो फर्स्ट में स्पष्ट दिया है it is representation of serious action. ये सभी को पता है कि ट्रेजेडी में सीरियस एक्शन होता है, leading a joyous conclusion for a tragic hero. एक ट्रेजिक हीरो के लिए इसमें ना जो जॉयस कंक्लूजन का होता है, ट्रेजेडी में तो जो एंड होता है उसका सॉरोफुल होता है, जॉयस कंक्लूजन फ्रेंड्स होता है लेकिन ट्रेजी कॉमेडी में होता है। लेकिन ये ट्रेजी कॉमेडी नहीं, ट्रेजी के ट्रेजेडी के बारे में पूछा गया है, जबकि बी ऑप्शन को तो यानी कि पहला तो कैसे भी नहीं हो सकता। तो अब आप ये देख लीजिए, जब पहला नहीं हो सकता तो बोर्ड ने इसमें बी ऑप्शन को सही मान लिया है। किसको मान लिया? बी को, यानी कि 1 और 4 को बोर्ड ने सही माना है। तो 1 और 4 आप देख सकते हैं, 1 और 4, 1 तो 100% नहीं है, ये कन्फर्म है। और 4 में देखना क्या लिखा हुआ है, an anagnorisis in tragedy is reversal in his fortune from happiness to disaster, ठीक है ना। तो यहाँ मेरे अकॉर्डिंग मैंने अपने आंसर की जो अपनी आने से पहले डाली थी, तो मैंने इसमें टू सी ऑप्शन को सही माना था, जो रियल में सी सही भी है। 2 और 3 ऑप्शन इसका सही होगा, क्योंकि आप 3 में देखिएगा क्या लिखा है, 2 और 3 में देख सकते हैं आप। 2 में लिखा है the tragic hero will evoke both fear, pity and terror. जो ट्रेजिक हीरो होता है वो ऑडियंस के अंदर, अ, पिटी और फियर की फीलिंग्स को क्रिएट कर देता है।
और थर्ड को देख लिए, the Hamersia becomes the reason of his demise, यानी कि जो हेमर्सिया है ना वो एक ट्रेजिक हीरो के पतन का कारण बनती है, विनाश का कारण बनती है। तो यहाँ पर टू और थ्री बिल्कुल सही है, पता नहीं बोर्ड ने कैसे इसको आ, आपका बी मान लिया है, जबकि बी ऑप्शन गलत है। तो फ्रेंड्स आपने देखिए ये इतने क्वेश्चंस हैं जो कंट्रोवर्शियल हैं, विवादास्पद हैं, और इन पर निश्चित ही आ, आप इसमें तीन से चार क्वेश्चन ऐसे हैं जिन पर आप चैलेंज कर सकते हैं। ये क्वेश्चन और इसमें फ्रेंड्स छूट गया वो मैं आपको बता रहा हूँ आप किस पर चैलेंज कर सकते हैं। डी सीरीज में 29 नंबर पर होगा क्वेश्चन, मिल्टन्स जो वर्क है ऑन शेक्सपियर, वो पूछा गया है कि ये पब्लिश कब हुआ था। ठीक है, ऑन शेक्सपियर जो वर्क है बाई मिल्टन, मिल्टन के द्वारा लिखा हुआ, इसको पूछा गया है कि ये पब्लिश कब हुआ है। तो फ्रेंड्स ये पब्लिश तो आपका 1632 में ही हुआ है, लेकिन क्वेश्चन में उसने 1630 माना है, तो आपको पता होना चाहिए 1630 में तो ये वर्क है ना कंपोज हुआ था, ठीक है ना, ये लिखा गया था। तो आप इस पर 100% आपत्ति करिएगा, ये आपका हर हाल में सही हो जाएगा। फ्रेंड्स कट ऑफ पर अभी मैं जल्दबाजी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं इस पर एनालिसिस कर रहा हूँ, अभी सर्वे चल रहा है। मैं लगभग 40 से 50 कैंडिडेट से डाटा कलेक्ट कर चुका हूँ आज की आंसर की के बाद, और मैं अभी प्रयासरत हूँ। मैं चाहता हूँ कि 150 से 200 कैंडिडेट कम से कम मैं उनकी सर्वे कर लूँ वास्तविक, क्योंकि तब हम आपको एक सही एग्जैक्ट एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो आपको देने वाला हूँ। इसके लिए एक या दो दिन का समय लग सकता है, हो सकता है कल तक कवर कर लिया तो मैं आपको कल शाम को, नहीं तो परसों हर हाल में उपलब्ध करा दूंगा और आपको सबसे सटीक एक्सपेक्टेड कट ऑफ मिल जाएगी। और इसमें मैं एनालिसिस सिर्फ इन कैंडिडेट्स के कितने क्वेश्चन सही हैं उसके अलावा मैं पिछली जो प्रीवियस 2016 वाली जो भर्ती है उसके अनुसार और प्लस नंबर ऑफ सीट्स जो बढ़ी हैं उसके अकॉर्डिंग मैं पूरी सारी चीज़ों का अवलोकन करने के बाद आपको वीडियो देने जा रहा हूं, क्योंकि जल्दबाजी में वीडियो में ना मेरिट में अंतर आ जाता है और मैं सबसे सटीक आपको उपलब्ध कराऊंगा इसका कट ऑफ क्या रहेगा हर कैटेगरी का। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो को अन्य ग्रुप्स में भी सेंड करिए। Thank you friends.